नरेंटर मोदी की सुरक्षा और काबल हातूं या एजनसियों के जिम्मे है, जो कभी भी कोई भी कोता ही नहीं बरती। सुरक्षा की ऐसी व्यवस्ता करती है जिसमें परिन्दा भी पर ना मार सके। आपने अगर गौर नहीं किया तो कभी भी मोदी की सुरक्षा में लगे गाडों को गौर से देखिएगा इन में से दो गाड अक्सर आपको एक ब्रीफ केस के साथ देख जाएंगे नहीं या तो 26 जनवरी पर प्रधानमंत्री के साथ उनके बॉडि गाड्स को देखिए अब ध्यान दे दीजिए हम आपको इस ब्रीफ केस के बारे में बता रहे हैं कि आखर ये ब्रीफ केस जैसी दिखने वाली क्या चीज है प्रधानमंत्री की सुरक्षा का काम SPG यानि Special Protection Group नाम की संस्था के जिम में होता है साथ ये पूर्व प्रधानमंत्री एवं उनके परिवार की सुरक्षा का ध्यान भीर रखती है लेकिन अगर वो चाहें तो SPG सुरक्षा लेने से इंकार कर सकते हैं खैर हम आपको बताते हैं कि जिस अजीब से दिखने वाले सूट केस की हम बात कर रहे हैं वो असल में एक न्यूक्लियर बटन होता है जिसे प्रधानमंत्री से कुछ फीट दूर रखा जाता है ये असल में एक पोर्टिवल फोल्ड आउट बैलस्टिक शील्ड होती है जो एन आईजी लेवल 3 की सुरक्षा प्रधान करती है ये देखने में बेहत पतली होती है अगर सुरक्षा में लगे लोगों को किसी भी तरह का खत्रा महसूस होता है तो उन्हें बस इसे नीचे की तरफ खोल देना होगा ये एक तरफ से एक धाल का काम करता है SPG के साथ एक काउंटर अटैक टीम कैट भी होती है जो सुरक्षा के अलग-अलग पैतरे इस्तमाल करती है इन लोगों की एक बेहत खास तरह की ट्रेनिंग होती है इस ट्रेनिंग को किसी तरह के अटैक के समय प्रधान मंत्री के सुरक्षा करने की बेहत कठिन ट्रेनिंग दी जाती है तो जान गए न आप मोधी के ब्रीफ केस का राज जो सुरक्षित कर रहा है देश के प्रधान मंत्री को एनमेफ निउस के रिपोर्ट